श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 30 अगस्त 2022 को हरतालिका तीज का व्रत पड़ रहा है। दोस्तों, ये हरतालिका तीज का व्रत बहुत बड़ा व्रत होता है, क्योंकि दोस्तों इस दिन भगवान शिव ने माता पार्वती को जो है दर्शन दिए थे। क्योंकि दोस्तों माता पार्वती ने हरतालिका तीज का व्रत रखते हुए पूरी रात भगवान शिव का जो है यहाँ पर स्मरण किया था, उनके नाम का भजन किया था। साथ ही में दोस्तों ये हरतालिका तीज जो होती है ये भादो माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को पड़ती है, इसलिए हम इसे हरतालिका तीज के नाम से जानते हैं। और दोस्तों साल भर में बहुत सारी तीज आती हैं, अगर आप लोग उन तीज का व्रत नहीं करते हैं तो अगर आप लोग हरतालिका तीज का ही व्रत कर लेते हैं तो इससे आपको बहुत ही विशेष और बहुत ही बड़ा फल मिलता है। और अगर आप लोग हरतालिका तीज का व्रत नहीं भी कर सकते हैं तो उस स्थान पर आपको यह कुछ विशेष उपाय हरतालिका तीज के दिन ज़रूर करना चाहिए। वो उपाय क्या है वो आप लोग सुनिए। दोस्तों आपके घर के आसपास बहुत जगह पर हरतालिका तीज के व्रत की पूजा होती होगी और वहाँ पर जो है फुलेरा सजाया जाता होगा। अब फुलेरा क्या होता है? तो दोस्तों जिस स्थान पर हरतालिका तीज के व्रत की पूजन की जाती है उस स्थान पर भगवान शिव के स्वरूप रखा जाता है, माता पार्वती और गणेश जी का स्वरूप रखा जाता है। उस स्वरूप के ऊपर एक जो है फुलेरा बनाया जाता है, मतलब फूलों से या पत्तियों से कुछ चीज़ें सजाई जाती हैं तो उसे हम फुलेरा कहते हैं, जो कि भगवान शिवलिंग के स्वरूप के ऊपर, भगवान शिव जी के स्वरूप के ऊपर जो है जो सजाया जाता है उसे हम लोग फुलेरा कहते हैं। तो दोस्तों आपको हरतालिका तीज के दिन सात जगहों पर जाकर, यह सात जगहों पर जाकर हरतालिका तीज के व्रत की पूजन को देखना है, भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश जी के दर्शन करना है, साथ ही में जो उनके ऊपर जो फुलेरा लगा हुआ होगा उनका भी दर्शन करना है। अब दोस्तों सात जगहों पर आप लोग कैसे दर्शन करेंगे? तो दोस्तों जैसे कि आप लोग पहली जगह चले गए मंदिर, मंदिर में जब पूजन हो रही हो तो उस समय आप लोग जो है भगवान शिव का दर्शन कर लीजिए, फुलेरा का दर्शन कर लीजिए। फिर मंदिर से आकर किसी दूसरी जगह अपने घर के आसपास कहीं पर अगर हरतालिका तीज व्रत की पूजन हो रही हो तो उस स्थान पर जाकर आप लोग फुलेरा के दर्शन कर लीजिए। फिर तीसरे घर कहीं पर चले जाइए, कोई दूसरा मंदिर है तो वहाँ पर चले जाइए। इस तरीके से करते करते आपको सात जगहों पर जाकर भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश जी का दर्शन कर कर उनके ऊपर का जो फुलेरा लगा हुआ था उसका दर्शन करना है। साथ ही में दोस्तों जब आप लोग फुलेरा का दर्शन कर रहे हों तो आप लोगों को भगवान शिव के नाम का स्मरण करते हुए अपने मन की कामना, जो भी आपकी विशेष मनोकामना है जो कि नहीं पूरी हो पा रही है, तो आपको ये दर्शन करते हुए अपनी वह मन की कामना या मनोकामना को भगवान शिव चने को ये दर्शन करा दीजिए, निश्चित ही उसका विवाह ज़रूर पक्का हो जाएगा बहुत ही जल्दी। किसी को कोई बीमारी है, कुछ भी समस्या है, कोई भी दिक्कत है तो ये दर्शन आप लोग करा दीजिए, सात फुलेरा के दर्शन करा दीजिए। सिर्फ हरतालिका तीज के दिन शाम के समय या रात के समय निश्चित ही आपके जीवन से सभी दुख समस्याएं दूर हो जाएंगी। आपको कोई भी समस्या आती है comment करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।